Hello दोस्तों, कैसे हो आप सब? सब स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। तो आज हम बनाने जा रहे हैं baingan ka bharta बहुत ही अलग तरीके से और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही मतलब सिंपल तरीके से। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और ये भरता आप देख के ही बनाएंगे, इतना सिंपल तरीका है और बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ हम गैस पे तवा मतलब रखे हैं, अभी गैस जलाए नहीं है, बस तवा रखे हैं। उसके बाद यहाँ हम ले लिए हैं एक बैंगन, अच्छे से इसको धो लिए हैं, बीच से इसको काट लेना है। ये देखिए बीच से डिवाइड कर लेना है बढ़िया से। ये देखिए इसको काट लिए। काटने के बाद इसके किनारे मतलब बीच के बीच चौथा टुकड़ा जो करते हैं ना, उसमें भी आधे में भी ऐसे चीरा लगा देंगे। काटना नहीं है, बस चीरा लगाना है ऐसे ऊपर से, जैसे कि दिख रहा है। ये देखिए बस चीरा लगा देना है। उसके बाद यहाँ हम गैस को जला लिए हैं, तवा हमारा गर्म हो रहा है। और ये बहुत ही सिंपल तरीका है भरता बनाने का और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होगा। वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। और एकदम साफ़ सुथरा, गैस भी ख़राब नहीं होगा, एकदम साफ़ सुथरे तरीके से बनेगा। तो एकदम मतलब है ना आसान। देखिए यहाँ पे हम गैस पे थोड़ा सा हम तेल लगा लिए हैं, सरसों तेल। उसके बाद यहाँ हम बैंगन पे भी तेल लगा लिए हैं। तेल लगाने से क्या होगा कि ये जल्दी पकेगा। और ऐसे बैंगन को रख देंगे तवे पर। तवे के ऊपर ही हम मतलब आज बैंगन पकाएंगे और भरता बहुत ही अलग तरीके से तैयार करेंगे। और तेल यहाँ बढ़िया से लगा लेना है बैंगन के ऊपर और तवे पे भी। उसके बाद यहाँ हम ले लिए हैं चार टमाटर। हाथ में हमारे तेल लगे थे तो टमाटर में भी हम तेल लगा लेंगे, बहुत ही ज़रूरी है। तो यहाँ छोटे साइज़ के टमाटर थे तो यहाँ हम चार ले लिए हैं। बड़े होंगे तो आप थोड़ा सा कम लीजिएगा। और टमाटर को भी बीच से काट के और ऐसे तवे पे रख देंगे। और टमाटर में भी हम तेल लगाए हैं, जैसे कि हम बताया कि हाथ में मेरे तेल लगा था तो वही तेल हम टमाटर में लगा दिए थे। तो यहाँ हम टमाटर भी रख देते हैं, साथ में हमारा टमाटर भी पकता रहेगा। और यहाँ हम पंद्रह से बीस लहसुन की कलियाँ लिए हैं, एकदम बढ़िया से उसको साफ़ कर लिए हैं। ये देखिए बीस से अधिक ही होगा। इस पर हम इसको भी हम तवे पे डाल देंगे। ये देखिए बढ़िया से इसको तवे पे डाल देंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पे ढक के पकाएंगे इसको, ताकि ये पके बहुत बढ़िया से। इसमें तेल लगाए हैं तो ये मतलब जल्दी पक जाएगा। तो इसको हम ढक के पकाएंगे। ढकने से भाप बनेगा और ये बहुत ही जल्दी पक के तैयार हो जाएगा। और लो टू मीडियम फ्लेम पे हम पकाएंगे, लेकिन हाँ आठ से दस मिनट लग जाएगा। अलट पलट के इसको पकाते रहेंगे। ये देखिए लगभग आधा पक गया है, जैसा कि हम दिखा रहे हैं। तो इसको पलट के अलट के बढ़िया से पका लेंगे और एकदम साफ़ सुथरा बन के तैयार होगा, बहुत ही सिंपल तरीके से और बहुत ही अलग। तो ये भरता आप ज़रूर मतलब ट्राई करिएगा।
तो लगभग यहाँ हमारा पाँच से छः मिनट हुआ है और टमाटर हमारा पक चुका है। बैंगन से पहले टमाटर पक जाएगा, क्योंकि टमाटर तो मतलब पक, पहले पक ही जाता है। तो टमाटर को हम अलग निकाल लेते हैं प्लेट में और लहसुन को भी हम निकाल लेते हैं। लहसुन भी पक गया है एकदम लाल हो गया है। तो यहाँ हम लहसुन निकाल देते हैं और तवे पे अकेले बैंगन पकेंगे। <laughs> तो सारे टमाटर और लहसुन बारी बारी हम निकाल लेते हैं ऐसे चम्मच से। नीचे हम प्लेट रखे हैं, प्लेट में ही डाल रहे हैं। तो यहाँ देखिए लहसुन भी बहुत बढ़िया से पक गया है, कुछ लाल कुछ काला हो गया है। तो सारे लहसुन और टमाटर को बढ़िया से हम निकाल लेंगे। और उसके बाद तवे पर बस बैंगन रख के और इसको ढक के पकाएंगे। और यहाँ देखिए हमारा टमाटर लहसुन है। यहाँ हमारा बैंगन अच्छे से पक चुका है, थोड़ा सा बस बाकी है, मतलब पक चुका है। और इसको अलग स्वाद लाने के लिए डबल स्वाद आएगा इससे, ऐसे करेंगे तो। उसके बाद दो मिनट तक, ज़्यादा नहीं, दो मिनट तक ऐसे जाली रख के और इस पर भून देंगे बैंगन को। इससे क्या होगा कि भुना हुआ भी स्वाद आएगा, कैसे बोलते हैं सोन, तो वो वाला स्वाद आएगा और इससे टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। तो इसको दो मिनट तक बढ़िया से भून लेंगे ताकि हमारे बैंगन में सोनपन आ जाए। और बैंगन को धोना नहीं है, बहुत लोग धोते हैं, धोने से क्या होता है कि इसके अंदर पानी चला जाता है, फिर वो वाली स्वाद नहीं आती है जो स्वाद आनी चाहिए, जो टेस्ट आना चाहिए वो नहीं आता है। तो इसके ये डंठल को हम काट के निकाल लेंगे चाकू से। और ये हल्का सा गर्म है, ज़्यादा गर्म नहीं है, हल्का गर्म है लेकिन फिर भी गर्म लग रहा था। इसको ईजिली छील लेंगे। ये देखिए, इसको धोना नहीं है, हम नहीं धोते हैं। तो यहाँ देखिए इसको धोना नहीं है क्योंकि हम धो पहले से ही धो के पकाए थे, तो धोने की ज़रूरत नहीं है। धोने से क्या होता है कि अंदर पानी चला जाता है, फिर वो वाली स्वाद नहीं आती है। तो आप अच्छे से ऐसे ही थोड़ा सा छील लीजिए और बहुत ईजिली छिल जाता है, कोई दिक्कत नहीं होती है। तो यहाँ हम बैंगन को अच्छे से छील लिए हैं और इसको चाकू से ऐसे ऐसे काट देंगे बढ़िया से, मतलब छोटे छोटे पार्ट कर लेंगे, इसको मसल देंगे क्योंकि ये गर्म है, हाथ से नहीं हो रहा था, भाप निकल रहा है, दिख रहा है, तो ये गर्म है। और टमाटर को भी बिल्कुल ऐसे ही काट लेंगे, सारे टमाटर को। तो यहाँ हमारा टमाटर भी अच्छे से पक गया है। आप चाहें तो टमाटर को छील सकते हैं, लेकिन हम नहीं छीले हैं क्योंकि टमाटर तो आदमी ऐसे भी खा लेता है, छीलने की क्या ज़रूरत है। तो आप चाहें तो छील सकते हैं, अगर आपको पसंद नहीं है तो आप छील सकते हो।
तो यहाँ हम टमाटर और बैंगन दोनों को अच्छे से मतलब बढ़िया से मसल लिए हैं। यहाँ डस्ट हटा देंगे इसका। और ये जो लहसुन है उसको भी उंगलियों से हाथों से दबा के और इसका भी पेस्ट बना लेंगे, पेस्ट जैसे। ये देखिए कुछ लहसुन छटक जा रहा था। ठीक है, हम इसको अच्छे से दबा लेंगे बढ़िया से। और ये हमारा सारा तीनों चीज़ बढ़िया से तैयार है। ये देखिए, तब चलिए चलते हैं इसका तड़का लगा लेने, मतलब भून लेने और भी बढ़िया से। तो यहाँ हम गैस पे कढ़ाई बैठा दिए हैं। कढ़ाई में हम डाल देंगे सरसों तेल। तो सरसों तेल में ही आप बनाइएगा, बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनता है। तो यहाँ हम तीन से चार बड़े चम्मच सरसों तेल लिए हैं। तो तेल जब हमारा अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें हम एक बड़े चम्मच जीरा डाल दें। जीरा जब चटकने लगे तो इसमें हम थोड़ा सा कद्दूकस किया हुआ दो इंच अदरक डाल देंगे। आप चाहे तो कूट के भी डाल सकते हैं। तो यहाँ हम अदरक डाल देंगे। अदरक डालने के बाद यहाँ तीन से चार हरी मिर्च हम डाल देंगे। अगर आपको तीखा पसंद है तो और भी ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ हम तीन हरी मिर्च डाल दिए हैं बारीक कटा हुआ। और बारीक कटा हुआ यहाँ हम पाँच प्याज डाले हैं, बड़े साइज़ का पाँच प्याज। तो प्याज यहाँ थोड़ा ज़्यादा ऐड करते हैं ताकि इसका टेस्ट बढ़ जाए। तो पाँच बड़े साइज़ के प्याज डाले हैं, एकदम बारीक कटा हुआ। इसको अच्छे से भूनेंगे, दो से तीन मिनट तक लाल होने तक इसको भूनेंगे, मतलब सुनहरा कलर आने तक इसको बढ़िया से भून लेंगे प्याज को। तो आप दबा दबा के बढ़िया से प्याज को भून लीजिए। जब दो से तीन मिनट हो जाए, जब ये सॉफ्ट हो जाए प्याज, तो उसमें यहाँ हम थोड़े से हरे मटर ऐड कर देंगे। इससे मतलब टेस्ट अलग ही आता है, तो आप ज़रूर ऐड करिएगा। तो यहाँ हम हरा मटर फ्रेश ऐड कर दिए हैं। ज़्यादा नहीं करना है, थोड़ा ही करना है। तो हरा मटर यहाँ ऐड कर दिए हैं। इस सारी चीज़ों को अच्छे से भुनेंगे, मटर, प्याज, लहसुन, मिर्च, मतलब मिर्च, अदरक, सारी चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे। भूनने के बाद यहाँ हम कुछ बेसिक मसाले ऐड करेंगे। तो धनिया जीरा का पाउडर एक छोटी चम्मच, हल्दी पाउडर एक छोटी चम्मच, यहाँ किचन किंग मसाला है तो एक छोटे चम्मच ये भी डाल देते हैं। एक छोटा चम्मच यहाँ हम काश्मीरी लाल मिर्च डाल देते हैं। सारे मसाले को अच्छे से भून लेंगे, ज़्यादा नहीं भूनना है क्योंकि जल जाएगा। तो एक मिनट तक भूनना है, ज़्यादा देर तक नहीं भूनना। और ये देखिए इसका कलर कितना बढ़िया आया है। तो यहाँ हमारे मसाले बिल्कुल अच्छे से भून चुके हैं। मसाले भूनने के बाद जो हम टमाटर, बैंगन रखे थे, लहसुन, उसको डाल देंगे सारी चीज़ों को। सारी चीज़ों को ऐड करने के बाद ये देखिए लहसुन चिपक गया था वो प्लेट में, तो उसको भी हम डाल देंगे। डालने के बाद यहाँ हम नमक डालेंगे, ये बहुत ही ज़रूरी है, तो स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। नमक डालने के बाद इसको सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेना है, दबा दबा के बढ़िया से, और ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है, दो मिनट तक पकाना है बस। और हाई फ्लेम पे ही पकाइए क्योंकि सारी चीज़ पका हुआ है, पकाने की ज़रूरत नहीं है। तो इसको दो मिनट तक पकाएंगे हाई फ्लेम पे। और इसका कलर देखिए, दो मिनट पकाने के बाद यहाँ हमारा भरता तैयार है। इसमें खूब सारा हम धनिया पत्ता डालेंगे बारीक कटे हुए, बहुत सारे, एकदम फेंक के डालना है धनिया पत्ता। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे और धनिया धनिया पत्ता थोड़ा ज़्यादा ऐड करिएगा और इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। और यहाँ हमारा भरता बहुत ही बढ़िया से तैयार है, बहुत ही सिंपल तरीके से। तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा, गैस भी गंदा नहीं होगा और बहुत ही झटपट बन के तैयार हो जाएगा और यूनिक इसका टेस्ट अलग ही आएगा, डबल स्वाद आएगा इसका। यहाँ हम प्लेट में देखिए दिखा रहे हैं, ये हमारा भरता बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार हुआ था। आप रोटी के साथ खाइए, पराठे के साथ खाइए। तो आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और कमेंट करके बताइए क्या आपने ट्राई किया, क्या आपने बनाया और आपका कैसा बना था, प्लीज़ कमेंट करिए। और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।